हेलो फ्रेंड्स, आज का D.El.Ed का समावेशी शिक्षा का जो पेपर हुआ है वो मेरे पास आ चुका है। काफ़ी सरल पेपर था, आपने आसानी से कर लिया होगा, पूरी उम्मीद है मुझे कि आपके सभी के 40 प्लस आराम से आ जाएंगे, क्योंकि इतना टफ नहीं था ये पेपर, आप आराम से कर सकते थे, कोई भी कथन वगैरह ऐसा कुछ आया नहीं, ठीक है, सीधे सीधे क्वेश्चंस थे, ठीक है, और काफ़ी प्रीवियस ईयर पेपर से भी रिलेटेड थे जो मैंने कल सीरीज़ कराई थी, ठीक है, और जो मैराथन कराई थी उससे भी काफ़ी कुछ फंसा है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं कैसे आए हैं। सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न की हम बात करेंगे कि ब्लैक बोर्ड किस उपकरण की श्रेणी में आता है। देखिए ब्लैक बोर्ड किस उपकरण की श्रेणी में आता है, तो ये आता है आपका कठोर, ठीक है, तो पहला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिभाशाली बालकों की इंद्रियां कैसी होती हैं। तो देखिए अविक-, अविकसित की अगर हम बात करें तो ये तो मंदबुद्धि वाला आ जाएंगे, इसमें सामान्य जो होगी वो सामान्य बालकों की आ जाएगी, लेकिन जो प्रतिभाशाली होते हैं इनकी तीव्र होती है, ठीक है, इनकी इंद्रियां जो होती हैं काफ़ी तेज़ी से काम करती हैं, इसलिए इनका जो आईक्यू होता है वो 140 तक होता है या उससे ऊपर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि परामर्श के प्रमुख उद्देश्य हैं। परामर्श मैंने आपको पढ़ाया था कल, निर्देशन और परामर्श। तो परामर्श दिन, परामर्श मतलब मैंने बताया था कि सलाह लेना, किसी से कोई सलाह देता है तो वो कहलाता है परामर्श। तो परामर्श का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो पहला आत्मज्ञान होता है कि हमें अपना ज्ञान बढ़ाना है इसलिए हम परामर्श लेते हैं किसी से। सामाजिक सामंजस्य बढ़ाना है तो भी हम परामर्श लेते हैं, या आत्मस्वीकृति, अपनी स्वीकृति चाहते हैं इसलिए हम परामर्श देते हैं या लेते हैं, ठीक है। तो इसमें उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दृष्टिबाधितों की शिक्षा का प्रावधान है। दृष्टिबाधितों की शिक्षा का प्रावधान किसमें है, तो देखिए विशेष, विशिष्ट शिक्षा जो होती है वो भी दी जाती है, ठीक है, जो पूर्णतः दृष्टिबाधित है, ठीक है, पूर्ण रूप से, तो उनके लिए विशेष शिक्षा का प्रावधान है जिसमें वो ब्रेल लिपि के माध्यम से पढ़ते हैं। फिर समन्वित शिक्षा भी आ जाती है, इसमें भी दृष्टिबाधितों की शिक्षा का प्रावधान किया गया है, और मुख्य धारा में भी दृष्टिबाधितों की शिक्षा का प्रावधान है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेल लिपि के आयताकार सेल में कितने उभरे हुए बिंदु होते हैं, 4, 5, 6 या 7। तो ये आप सभी को पता होगा, मैंने आपको कल बताया था ब्रेल लिपि के बारे में कि 6 अक्षर होते हैं इसमें, ठीक है, 6 पॉइंट्स होते हैं उभरे हुए, जिनके माध्यम से जितनी भी लिपि हैं उनके सभी के वो बना दिए गए, ठीक है, जिससे ये सबका ज्ञान ले सकते हैं जो भी दृष्टिबाधित होते हैं। तो 6 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रवण बाधितों के वर्गीकरण का आधार होता है। तो कल हमने श्रवण बाधित बच-, अ, जो बालक हैं उनके बारे में पढ़ा था, ठीक है, तो मैंने बताया था कि डेसिबल के आधार पर हम इनका वर्गीकरण करते हैं, ठीक है, जिन्हें 20 डेसिबल से कम सुनाई देता है, ठीक है, मतलब 20 डेसिबल से ऊपर का सुनाई देता है, तो ऐसे करके हमने बांट रखा था, और जिन्हें 90 से 100 डेसिबल तक रखा तो उन्हें पूर्ण रूप से हम क्या कह सकते थे, श्रवण बाधित कह सकते थे। तो ऐसे करके हमने डिवाइड किया था, इन्हें वर्गीकरण किया था इनका, ठीक है। तो ये डेसिबल अंक हो जाएगा, पहला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अल्फ्रेड बिने ने पहला बुद्धि परीक्षण किया था। ये चीज़ मैंने आपको कल बताई थी, ठीक है, जब समन्वित वाला हम पढ़ने लग गए थे तो उसमें मैंने बताया था अल्फ्रेड बिने के बारे में, और कौन सा बुद्धि परीक्षण किया था उन्होंने, कब किया था ये भी बताया था, और पहली प्रयोगशाला कब खोली गई थी वो भी मैंने बताया, तो वो भी पेपर में आया है, ठीक है। तो अल्फ्रेड बिने ने जो पहला बुद्धि परीक्षण किया था वो 1905 में किया था, ठीक है। निम्न में से कौन सा प्रैक्टिकल रिकॉर्ड के पद पर नहीं है, कहानी, निष्कर्ष, गणना या उद्देश्य। देखिए हम सबसे पहले उद्देश्य निर्धारित करते हैं किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है, फिर उद्देश्य के अकॉर्डिंग हम कार्य करते हैं, ठीक है, फिर गणना वगैरह उसी में आ जाती है, फिर हम निष्कर्ष निकालते हैं लास्ट में, तो ये तीनों चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन कहानी हम रिकॉर्ड नहीं करते, ठीक है, ये कोई प्रैक्टिकल रिकॉर्ड नहीं है कहानी, तो पहला ऑप्शन आप पे ठीक हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? तो मैंने कल बताया था आपको कि सबसे पहले मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की थी विलियम वुंट ने। कब की थी? अठारह सौ उन्यासी में की थी। कहाँ की थी? तो जर्मनी के लिप्जिंग शहर में की थी और यूनिवर्सिटी का नाम था कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सही दृष्टि कहलाती, तो ये भी हमने पढ़ा था, या तो बीस बटे बीस लिखा होता है या छः बटे छः लिखा होता है, ठीक है। तो सही दृष्टि कौन सी कहलाती है? तो छः बटे छः जो है वो सही दृष्टि कहलाती है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान केंद्र का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो मैंने कल पढ़ाया था, जब हम परामर्श की संस्थाओं के बारे में पढ़ रहे थे तो उसमें सबसे पहले हमने मनोविज्ञान केंद्र के बारे में पढ़ा था, ठीक है, जो आपका प्रयागराज में स्थित है। तो उसका कार्य क्या था? निर्देशन करने का कार्य था इसका, ठीक है, प्रशिक्षण करने का भी कार्य इसका था, शोध कार्य जो भी होते हैं वो भी ये करती है, ठीक है, जो पत्रिकाएं होती हैं वो भी ये निकालती है, राष्ट्रीय प्रतिभा खोज जैसी जो परीक्षाएं होती हैं उनका भी आयोजन कौन करता है? तो मनोविज्ञान केंद्र करता है। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये तीनों ही कार्य किसके हैं? मनोविज्ञान केंद्र के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हकलाने के कारण है वंशानुक्रम, वातावरण, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ये चीज़ भी मैंने बताई थी कि हकलाना का मुख्य कारण क्या हो सकता है, वंशानुक्रम भी होगा, हो सकता है माता-पिता से जीन्स के द्वारा ये चीज़ पहुँची हो, या वातावरण के हम ऐसे वातावरण में रह रहे हैं कि मेरा भाषा का विकास इतने अच्छे से हुआ ही नहीं है, ठीक है, तो ये दोनों ही रीजन हो सकते हैं। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा प्रक्रिया में अनुकूलन की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है, किसे अनुकूलन की आवश्यकता नहीं होती? देखिए जो श्रवण बाधित है, जो सुन नहीं पा रहे तो उन्हें तो अनुकूलन की जरूरत है, ठीक है, जो अस्थि बाधित हैं, जो सही से चल नहीं पाते तो उन्हें भी अनुकूलन की जरूरत पड़ती है, ठीक है, दृष्टि बाधित होते हैं जो सही से देख नहीं पाते उन्हें भी अनुकूलन की जरूरत पड़ेगी, लेकिन जो प्रतिभाशाली होते हैं उन्हें अनुकूलन की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है, उन्हें थोड़ा ना अपने को ढालना है किसी दूसरे की कंडीशन में, वो पहले से ही सुपर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है तीसरा, ठीक है, प्रतिभाशाली बालकों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशिष्ट बालकों की शिक्षा के लिए चलाए जाते हैं, जो विशिष्ट बालक होते हैं उनकी शिक्षा के लिए कौन से कार्यक्रम चलाए जाते हैं? देखिए विशिष्ट कार्यक्रम तो चलाए जाएंगे, स्पेशल जो कार्यक्रम होते हैं वो इनके लिए चलाए जाते हैं ताकि इनका ज्ञान बढ़ सके। संवर्धन कार्यक्रम जो होते हैं वो भी इनके लिए चलाए जाते हैं, ठीक है, और उपचारिक कार्यक्रम जो होते हैं, जो इनकी समस्या होती है उनके उपचार के लिए जो चलाए जाते हैं तो वो भी चलाए जाते हैं। तो उपरोक्त सभी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो पिछली बार के पेपर से आ गया है कि भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम कब पारित किया गया था? तो ये मैंने कई बार बताया था कि उन्नीस सौ बानवे में भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम पारित किया गया था, ठीक है, और लागू उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, ठीक है, तो उन्नीस सौ बानवे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। अब हम बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न की, ये भी काफ़ी आसान आए थे। इसमें पहला प्रश्न था कि परामर्शदाता के दो गुण बताने थे आपको, तो कल ही मैंने आप पढ़ाया था आपको कि परामर्शदाता जो है उसे उच्च नैतिकता से युक्त होना चाहिए, मतलब उसकी जो नैतिकता है वो अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, नैतिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि उल्टी सीधी सलाह दे वो। दूसरा है कि उसे सहनशील, धैर्यवान होना चाहिए और समस्या जो भी है उसके प्रति संवेदनशील होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो समस्या का ही मजाक उड़ा दे, तो परामर्श लेने का कोई मतलब नहीं है। तो ये दो गुण होने चाहिए। दूसरा कि पिछड़े बालकों की दो विशेषताएं बतानी है आपको, तो आप लिख सकते थे कि इनकी बुद्धि लब्धि जो है वो पचासी से कम होती है, आईक्यू पचासी से कम होता है, उत्तरदायित्व की भावना का विकास इनमें कम होता है, ठीक है, जीवन के प्रति निराशा होती है, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते थे। नेक्स्ट है कि निर्देशन के दो उपकरण बताने थे आपको, तो ये भी मैंने आपको बताए थे निर्देशन की विधियों के नाम से, ठीक है। तो इसमें आप प्रमाणीकृत प्रविधियाँ लिख सकते थे, ठीक है। बुद्धि परीक्षण के द्वारा हम देख सकते, निर्देशन कर सकते हैं, ठीक है। उनका रुचि परीक्षण कर सकते हैं कि किस चीज़ में इंटरेस्ट है उसके हिसाब से उनका निर्देशन कर सकते हैं, या व्यक्तिगत परीक्षण कर सकते हैं, ठीक है, उसके आधार पर हम उनका निर्देशन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको लिखनी थी। फिर था कि डाइट की स्थापना के दो उद्देश्य बताने थे। तो ये डाइट की स्थापना क्यों की गई? एक तो ये था कि शिक्षा के स्तर को ऊपर उठाने के लिए हमने डाइट की स्थापना की। दूसरा क्या था कि जिले स्तर पर कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो गवर्नमेंट करती है, ठीक है, लेकिन उनकी सुविधाओं को नहीं मिल पाती, मतलब उनकी जो सुविधाएँ होती हैं वो नहीं पहुँच पाती जिलों तक, ठीक है। तो उन सुविधाओं के लिए डाइट की स्थापना की गई। तीसरा क्या था कि जो टीचर्स थे उनकी ट्रेनिंग के लिए एक संस्था की स्थापना करनी जरूरी थी, तो इसलिए डाइट की स्थापना की गई। तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि डाइट के दो विभागों के नाम लिखे थे कि डाइट में कई सारे विभाग होते हैं, दो के नाम बताने थे तो लिख सकते थे आप सेवारत विभाग जो टीचर्स की ट्रेनिंग की व्यवस्था करता है, और दूसरा होता है नियोजन विभाग जो प्लानिंग वगैरह करता है, ठीक है, चीज़ों की। तो ये दो विभाग हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यवेक्षण के कोई दो प्रकार लिखे। देखिए पर्यवेक्षण के दो प्रकार कौन-कौन से हो सकते हैं। पहला पहला है निरीक्षणात्मक पर्यवेक्षण और दूसरा होता है नियंत्रणात्मक पर्यवेक्षण, ठीक है। नियंत्रणात्मक वाला होता है जो कंट्रोल करता है चीज़ों को, और निरीक्षणात्मक होता है जो ऑब्जर्वेशन करता है, ठीक है, इसके माध्यम से पर्यवेक्षण करता है, ठीक है, सुपरविजन करता है। तो ये दो प्रकार होते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका कि शारीरिक दक्षता से क्या तात्पर्य है। तो शारीरिक दक्षता से मतलब है कि भाई शरीर की शक्ति वगैरह जो होती है अगर वो होगी सही से तो आप चीज़ों को सही से कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आप, आपको लिखनी थी। नेक्स्ट है कि निर्देशन शब्द से आप क्या समझते हैं। तो ये आप सभी को बताया है मैंने कि निर्देशन क्या है। तो निर्देशन क्या है कि किसी व्यक्ति का पथ प्रदर्शन करना ही निर्देशन कहलाता है, ठीक है, उसे रास्ता दिखाना निर्देशन कहलाता है, ठीक है। और इसमें दो व्यक्ति होते हैं, एक निर्देशन जो देता है और दूसरा निर्देशन जिसे चाहिए होता है, ठीक है, दो व्यक्ति होते हैं इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रवण विकृति से क्या तात्पर्य, मतलब वही लिख सकते हैं कि जो व्यक्ति सही से सुन नहीं पाता, जिसकी सुनने की क्षमता काफ़ी कम होती है, उसे हम कह सकते हैं कि श्रवण विकृति से वो पीड़ित है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निदान शब्द से आप क्या समझते हैं। देखिए निदान का मतलब यही होता है कि किसी भी व्यक्ति की समस्या का पता लगाना निदान कहलाता है, और उसे दूर करना क्या कहलाता है, तो उपचार कहलाता है, यही से लिख सकते हैं। नेक्स्ट था कि अपवंचित बालक पिछड़े बालक से कैसे भिन्न है। देखिए अपवंचित बालक के बारे में आप लिख सकते थे कि ऐसे बालक जिन्हें समाज से अलग कर दिया गया हो, ठीक है, चाहे वो सामाजिक रूप से हो, चाहे संवेगात्मक रूप से हो, चाहे आर्थिक रूप से, तो ऐसे बालक अपवंचित बालक कहलाते हैं। लेकिन और ये बालक होशियार भी हो सकते हैं, ठीक है, इनकी ये ज़रूरी नहीं कि ये हमेशा मंद होंगे, ठीक है, इनका आईक्यू हमेशा ही कम होगा, तो आईक्यू इनका तेज भी हो सकता है। लेकिन जो मंद बुद्धि बालक होते हैं, ठीक है, जो पिछड़े बालक होते हैं, सॉरी, तो पिछड़े बालक जो होते हैं वो धीमी गति से चीज़ों को सीखते हैं, इनका आईक्यू भी काफ़ी कम होता है, ठीक है, इनका मन नहीं लगता चीज़ों में, ये ध्यान एकत्रित नहीं कर पाते किसी चीज़ पे, तो ये सारी चीज़ें करके आप लिख सकते थे इनके बीच में अंतर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन था कि हकलाने से क्या तात्पर्य है। तो हकलाना आप बता सकते हैं कि एक तरीके से क्या है, वाकदोष है, जो कि वातावरण और वंशानुक्रम के मिले-जुले रूप से मिलता है, ठीक है, वातावरण का भी प्रभाव पड़ सकता है और वंशानुक्रम का भी प्रभाव पड़ सकता है। फिर टीएलएम से आप क्या समझते हैं, तो टीचर लर्निंग मटेरियल ये कहलाता है। ये शिक्षण सामग्री को सुचारू रूप से चलाने के लिए इसका निर्माण किया जाता है और एक तरीके से टीचर्स प्रभावशाली ढंग से पढ़ाने के लिए इनका यूज़ करते हैं, तो ऐसे करके आप लिख सकते थे। बुद्धिलब्धि के संबंध, संदर्भ में वास्तविक आयु क्या है, तो बुद्धिलब्धि का सूत्र आपको पता ही होगा क्या था, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड, तो वास्तविक आयु आपको बतानी किसी भी छात्र की वास्तविक आयु क्या होती है, ठीक है, मानसिक आयु कितना सोच सकता है, वास्तविक आयु जो प्रेजेंट टाइम में उसकी जो एज है, ऐसे करके आप लिख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परामर्श में सहयोग देने वाली संस्थाओं के नाम लिखने थे, तो आप लिख सकते थे कौन कौन सी संस्थाएं हैं, डाइट है आपका, सीएमओ है, और क्या है, तो मनोविज्ञान शाला हो जाएगी प्रयागराज की, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते थे। तो पेपर काफ़ी आसान है। अब हम बात करेंगे अति लघुत्तरीय, सॉरी लघुत्तरीय प्रश्नों की। तो इसमें पहला था कि अच्छे परामर्शदाता के चार कार्य लिखने थे आपको, तो ये आप लिख लिख लिए होंगे। फिर नेक्स्ट था कि समुदाय के साथ सहयोग संबंधी कार्य बताने थे, ये भी आपने कर लिए होंगे। निर्देशन में परामर्श में अंतर भी बता दिया होगा कि निर्देशन एक तरीके से ऑर्डर देना हो गया, परामर्श मतलब एडवाइस लेना, ठीक है, सलाह लेना, तो ऐसे करके अंतर भी लिख लिए होंगे आपने। मानसिक मंदता यानी कि मानसिक मंद बालक जो अपनी आयु के अनुसार जिनका विकास इतनी तेज़ी से नहीं होता है, चीज़ों को नहीं सीख पाते, तो ये चीज़ भी आपने लिख ली होगी। फिर नेक्स्ट था कि वाद विवाद विधि से आप क्या समझते हैं, तो एक तरीके से डिबेट करना, किसी एक टॉपिक पर दो पक्ष होते हैं, ठीक है, एक पक्ष होता है एक विपक्ष में बोलता है, तो ऐसे करके आप इन चीज़ के बारे में लिख सकते थे, वाद विवाद विधि के बारे में। अपवंचन क्या है इसके बारे में आपको लिखना था। तो देखिए अपवंचन क्या होता है कि कुछ लोग होते हैं समाज में जो और लोगों की जैसे प्रगति नहीं कर पाते, ठीक है, उनके हिसाब से अगर देखें तो वो इतनी अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाते, तो यही कहलाता है अपवंचन, ठीक है। नेक्स्ट था कि सृजनात्मकता के मुख्य तत्व बताने थे, ये मैंने बताया था कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चार तत्व आप हेडिंग याद कर लेना, मौलिकता करके ये चार तत्व थे, ठीक है, तो उनको याद करना था, लिख लिया होगा आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिगम अक्षमता वाले बालकों के दो प्रकार लिखने थे आपको, तो इसमें तो कई सारे बालक आ जाते हैं, मंदबुद्धि बालक आ जाते हैं, पिछड़े बालक आ जाते हैं, समस्यात्मक बालक आ जाते हैं, तो ये लिख लिए होंगे आपने। मंदबुद्धि बालकों की पहचान आपको बतानी थी, तो ये भी आपने बता ली होगी। आईक्यू इनका कम होता है, चीज़ों को धीरे सीख पाते हैं, ठीक है, समाज में घुलते मिलते नहीं हैं, दूर रहते हैं, अकेले रहते हैं, ठीक है, ये सारी लिख लिए होंगे। निरीक्षण प्रणाली में सुधार के दो सुझाव लिखने थे, तो ये भी आपने बना बना कर लिख लिए होंगे। तो पेपर आसान था, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल के पेपर में, अच्छे से तैयारी करना, ठीक है। ऑल द बेस्ट कल के लिए।